पहले पॉइंट क्या कहता है, mod of x minus a less than r है, तो हम इसको और कैसे लिख सकते हैं, इसको लिखेंगे कैसे, हम इसको लिखेंगे implies that and implies that a minus r greater than x greater than a plus r, that is, या फिर x belongs to a minus r comma a plus r। ये आपको क्लियर हो गया होगा कैसे लिखे हैं, इसका सॉल्यूशन भी बता देते हैं। तो x minus a less than r है, तो हम इसको a को सिंपली उस साइड ले जा सकते हैं, x minus x less than a plus r। एक तो ये कंडीशन है, डायरेक्टली लिख सकते हैं। दूसरा कंडीशन क्या कह रहा है कि minus times of x minus a less than r, जब हमारा छोटा होगा तो माइनस एक्स लिखते हैं, तो माइनस एक्स हमारा इतना पूरा है, तो ये minus x plus a less than r है, तो इसको इस साइड लेके जाएंगे, इसको इस साइड लेके आएंगे, a minus r less than x, ठीक है, या फिर x greater than a minus r। X जो ए माइनस आर से बड़ा होगा, एक कंडीशन हमारा ये मिला है, एक कंडीशन ये मिला है, ठीक है। ए प्लस आर है, बड़ी वैल्यू हो गई है, इसलिए इसको लास्ट में लिखा गया है। ए में हमने आर को सेपरेट कर दिया, छोटी वैल्यू है इसको, इसलिए इसको लास्ट में लिखा है, वो पहले लिखा है और इसको बाद में लिखा है। बड़ी वाली को बाद में लिखते हैं, छोटी वाली को पहले लिखते हैं। तो इसी चीज़ को इंटरवल फॉर्म में हमने ऐसे लिखा है। आप कहेंगे सर आपने यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट या फिर वो चरकोर वाला ब्रैकेट नहीं बनाया है, बड़ा ब्रैकेट नहीं बनाया है। बेटा यहाँ पे ये inequalities का साइन लेस देन का है केवल, तो इसलिए हम ये ब्रैकेट ओपन इंटरवल लगाते हैं। अगर यहाँ पे साइन इक्वल का आ जाएगा तो हम क्या बनाएंगे, इसी में ये वाला ब्रैकेट लगा देंगे, स्क्वायर ब्रैकेट आएगा। भी सेकेंड केस में देखते हैं, सेकेंड केस क्या कह रहा है, वही है x minus a less and equal to r, इसको ब्रेक करेंगे, implies that and implies that a minus r less and equal to x less and equal to a plus r, और इसको फिर कैसे लिख सकते हैं, that is x जो है बिलोंग करेगा ए माइनस are से कॉमा ए प्लस आर के बीच में ये ब्रैकेट बनेगा, स्क्वायर ब्रैकेट। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इक्वल का साइन आ गया है, इक्वल का साइन आ गया है। तीसरा कंडीशन क्या है, तीसरा कंडीशन है ग्रेटर का x minus a greater than r, तो क्या करेंगे, implies that implies and implies by एक्स जो है less than a minus r होगा और x greater than a plus r होगा। दो अलग अलग बनेंगे यहाँ पे, ये याद रखिएगा। ये कैसे आया है इसको भी हम सॉल्व करके दिखा देते हैं यहीं पर नीचे ही। अगर ये पॉजिटिव है तो simply x minus a greater than r हो जाएगा, तो x greater than a plus r आ जाएगा। ठीक है, ये वाला, ये वाला केस हो गया। एंड माई निगेटिव तो x minus a greater than r होगा, तो minus a plus a greater than r हो जाएगा, तो a minus r greater than x हो जाएगा। तो एक ये कंडीशन निकल के आया है ये वाला, और एक ये कंडीशन निकल के आया है, दो कंडीशन। ठीक है, तो ये वाला कंडीशन हमने कहाँ लिखा है, ये लिखा हुआ है एक्स की तरफ छोटी साइन है, एंगल की तरफ छोटी साइन है एक्स की तरफ, तो एक्स की तरफ छोटी साइन, ए माइनस are की तरफ ये खुला हुआ मुंह, खुला मुंह, तो ये हो गया। और ये वाली जो है, ये वाली साइन हमारा इस, इसको बता रहा है। ठीक है, तो हम इसको दो पार्ट में ब्रेक करते हैं। ठीक, उसी तरह चौथा पॉइंट है mod of x minus a greater than equal to r, इसको भी दो पार्ट में ब्रेक करेंगे, x greater than and equal to a plus r ये होगा, या फिर x less than a minus less than equal to a minus r, x less than equal to a minus r, x greater than a plus r. ये आपको की चार पॉइंट हो गया, इसको नोट कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये अक्सर पूछा जाता है, का क्वेश्चन पूछा नहीं, इसका यूज होता है क्वेश्चन में। ठीक है, पूछा नहीं जाएगा, इसका यूज है। तो ये अगर प्रैक्टिस हो गया है तो आपका inequalities में कहीं भी कोई दिक्कत प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, अब इसके बाद एक लास्ट कॉन्सेप्ट है आपका जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको भी डिस्कस करते हैं यहीं पे।